तो आज हम देखेंगे प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस के बारे में। तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस की हेल्पिंग वर्ब क्या होती है? Is, am, are. Present continuous की हेल्पिंग वर्ब क्या होती है? Is, am, are. इसको यूज़ किया जाता है he, she, it, name and singular subject के साथ। एंड I हमेशा यूज़ होता है एम के साथ, I am. And are, are किसमें यूज़ होता है? We, you, they and plural subject. इसमें हम किसका यूज़ करते हैं? आर का यूज़ करते हैं। तो हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब हमें क्यों ज़रूरी है? क्योंकि हेल्पिंग वर्ब के हेल्प से ही हम सेंटेंस की मीनिंग निकाल पाते हैं। यदि हमें कोई भी सेंटेंस इंग्लिश से हिंदी में चेंज करना है तो सबसे पहले हमें हेल्पिंग वर्ब की नीड होगी, इसलिए हमें हेल्पिंग वर्ब के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। अब हम सेंटेंस देखेंगे प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का। राम पत्र लिख रहा है। Ram is writing a letter. तो आप देख रहे हैं कि राम इज, ये जो इज लगाया है मैं, ये क्या, ये, ये क्या है? ये हेल्पिंग वर्ब है। तो इज लगाने से हमें पता चल रहा है कि राम पत्र लिख रहा है। तो जो है की मीनिंग है किससे आती है? इज से आती है। इज इस सेंटेंस में नहीं होता तो क्या होता? राम राइटिंग अ लेटर। तो क्या सेंटेंस हमको समझ में आता राम राइटिंग अ लेटर में? इसलिए जब इज लगा दिए Ram is writing a letter, तो सेंटेंस हमारा क्लियर हो गया कि राम पत्र लिख रहा है, इसलिए हेल्पिंग वर्ब जरूरी है। अब देखिए, Ram is not writing a letter, Ram पत्र नहीं लिख रहा है। और प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस हम वर्ब यूज़ करते हैं, वर्ब में हम I N G लगाते हैं। क्या लगाते हैं? I N G. इसमें वर्ब क्या है? लिखना। वर्ब क्या है? लिखना। मैंने आपको पहले बताया था जिसके लास्ट में ना आए या कि जो काम बताए वो वर्ब होती है। अब वर्ब मैंने आपको बहुत सारी स्टार्टिंग में पढ़ा दी थी। तो Ram is writing a letter, Ram पत्र नहीं लिख रहा है, Ram is not writing a letter. लड़कियाँ स्कूल जा रही हैं, तो the girls, girls क्या हो गई? गर्ल्स क्या है? बहुवचन है, प्लूरल है। तो यहाँ पे हम क्या यूज़ किए हैं? और यूज़ किए हैं। क्या यूज़ किए हैं? और, A R E are. The girls are going to school, the girls are not going to school. ये कि आप ये समझ लीजिए जिसमें ये रहा है, रही है आते हैं, वो हमारा वर्ब कैसे बनेगा? I N G से बनेगा। गो यानी जाना और I N G लगा दिया हमने तो गोइंग हो गया। तो इस टाइप से हमारे सेंटेंस प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में बनेंगे।